गाइस आज के C++ वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Function Templates किस तरह से काम करती हैं। तो हमने अपने पिछले C++ वीडियो में देखा था कि जो क्लास टेम्पलेट है वो किस तरह से काम करती हैं। क्लास टेम्पलेट में क्या होता था कि हम लोग एक तरह से वेरिएबल बना देते थे टेम्पलेट के अंदर टी, और वो वेरिएबल क्या स्टोर करता था, डेटा टाइप स्टोर करता था। वो एग्जैक्टली वेरिएबल नहीं होता था, बट उसको हम लोग कहते हैं टेम्पलेट पैरामीटर। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो T one is equal to N, T two is equal to four, मैंने ये डिफ़ॉल्ट पैरामीटर्स दे के दिखाए थे। अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक नई फाइल बनाऊँगा और इसका नाम रखूँगा ट्यूट sixty seven dot C P P और बॉयलर प्लेट कोड यहाँ पर मैं डाल दूँगा। और बॉयलर प्लेट कोड डालने के बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को एक Function Template बना के दिखाऊंगा। अच्छा, अगर मैं एक फंक्शन बनाता हूँ यहाँ पर और उस फंक्शन का नाम मैं रखता हूँ एवरेज, तो मैं लिखूँगा इंट, अ, फंक एवरेज और उसके बाद इंट ए इंट बी करके मैं एक, अ, फंक्शन बना लूँगा कुछ इस तरह से, जो कि क्या करेगा आपको A V G float A V G is equal to A plus B by two, ठीक है। और मैं यहाँ पर पैरेंथेसिस लगा दूंगा। पैरेंथेसिस इसलिए लगाऊंगा क्योंकि मैं रिटर्न करना चाहता हूँ एवरेज। तो अगर मैं अभी यहाँ पर लिखता हूँ फ्लोट ए और यहाँ पर लिखता हूँ A is equal to, func average और उसके बाद फाइव और टू का एवरेज मैं निकालता हूँ, तो यहाँ पर मैं फाइव और टू का एवरेज निकालूंगा। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो थ्री पॉइंट फाइव आ जाना चाहिए। और यहाँ पर कुछ दिक्कत आ रही है, क्या दिक्कत आ रही है यार, मैंने कुछ गड़बड़ करी है क्या, कहीं सेमी कोलन लगाना भूला हूँ क्या? A is equal to func average, सब कुछ तो सही सही किया है यार, लगता है मैंने, ओके मैंने रिटर्न नहीं किया फंक्शन में कुछ भी, और मुझे फ्लोट रिटर्न करना है, ठीक है, इंट रिटर्न नहीं करना है। और एक और काम करूँगा, यहाँ पर मैं प्रिंट एफ करके लिख दूंगा the average of these numbers is percentage d where percentage d is a। और यहाँ पर क्या गड़बड़ कर दी मैंने, इतने एरर क्यों आ रहे यार, अरे सेमी कोलन लगाना भूल जाता हूँ हर बार मैं। तो यहाँ पर देखो the average of these numbers is zero आ गया, तो वो इसलिए आया क्योंकि एक्चुअली ये इंट में वैल्यूट हो रहा है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये इंटीजर में वैल्यूट हो रहा है, इंटीजर अपॉन इंटीजर एक इंटीजर आ रहा है और इसलिए मुझे ज़ीरो दिखा दे रहा है। तो मुझे यहाँ पर इसको ठीक करना पड़ेगा। ए प्लस बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, पाँच और दो सात हो जाएगी, सेवन डिवाइडेड बाई टू। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इसको एक इंट में लेता हूँ और इसको एक काम करता हूँ, मैं इसको टू पॉइंट ज़ीरो कर देता हूँ और फिर उसके बाद मेरा काम हो जाएगा। देखो यहाँ पर मेरे पास एग्जैक्ट वैल्यू आ जाएगी of these two numbers is zero. Okay, so एक फ्लोट है तो मुझे यहाँ पर परसेंटेज एफ करना पड़ेगा। परसेंटेज एफ करूँगा अगर तो यहाँ पर देखो थ्री पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। और परसेंटेज पॉइंट थ्री एफ करता हूँ पॉइंट थ्री एफ करूँगा तो डेसिमल के बाद तीन डिजिट्स आएंगे। ये मैंने बात करी थी, कई बार कर रखी है बात मैंने ये, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको इस्तेमाल कर लिया। अब ज़रूरी नहीं है मैं प्रिंट एफ इस्तेमाल करूँ, मैं C plus plus में हूँ तो मैं सी आउट भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। बट अगेन मैं बस आप लोगों को रिमाइंड कराना चाहता था कि यार आप लोग अगर C plus plus में हैं तो इस तरह से भी आप लोग काम कर सकते हैं, कोई टेंशन वाली ऐसी बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ये करने के बाद हम एक और फंक्शन बनाएंगे जो कि क्या करेगा, मेरा फ्लोट और इंट को ये करेगा, एवरेज निकालेगा, ठीक है। तो मैं फंक एवरेज टू यहाँ पर लिख दूंगा और अब मैं यहाँ पर टू पॉइंट फोर भी लिख सकता हूँ यहाँ पर और मुझे एवरेज मिलेगा। तो आप लोग देखो यहाँ पर मुझे मिल रहा है थ्री पॉइंट फाइव दोबारा से, फाइव और टू पॉइंट फोर का वापस से थ्री पॉइंट फाइव मिल रहा है। सो मुझे यहाँ पर फंक एवरेज टू कॉल करना है एक्चुअली। तो मैं फंक एवरेज टू कॉल करूँगा तो यहाँ पर मुझे देखो थ्री पॉइंट सेवन मिल रहा है एवरेज एंड सो ऑन। यार मैं यहाँ पर आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि इतने सारे फंक्शंस मुझे बनाने पड़ रहे हैं, मैं क्या करूँगा, मैं इतने सारे फंक्शंस बनाने वाला सर्कस ना करते हुए एक टेम्पलेट फंक्शन जो है डिफाइन करूँगा और यहाँ पर एक Function Template बनाऊँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा टेम्पलेट, जिस तरह से मैंने आप लोगों को यहाँ पर सिंटेक्स दिखाया था अपनी क्लास टेम्पलेट में, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर मैं Function Templates भी बना सकता हूँ और बड़े आराम से मेरा Function Template इस तरह से बन जाएगा। मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्लास, ये पहले ऐसे लिखूँगा और मैं लिखूँगा class T T one class T two. जिस तरह से मैं क्लास में करता था उसी तरह से मैं यहाँ पर फंक्शन में भी कर सकता हूँ। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं टी वन यूज़ करूँगा और यहाँ पर टी टू यूज़ करूँगा और यहाँ पर क्या होगा, मैं हमेशा क्योंकि एवरेज है मैं फ्लोट में रिटर्न करूँगा और इसको इस तरह से रहने दूंगा। और अब मैं किसी भी नंबर का एवरेज निकाल सकता हूँ सिर्फ फंक एवरेज यूज़ करके। और ये टू हटा देता हूँ। तो आप लोग देखो इसको मैं अभी रन करूँगा तो यहाँ पर थ्री पॉइंट सेवन आ गया, पाँच और दो का मैं करूँगा अगर यहाँ पर, तो यहाँ पर देखो थ्री पॉइंट फाइव आ गया एंड सो ऑन, ठीक है। तो बेसिकली कभी भी आपको एक ऐसा फंक्शन लिखना है जिसके आपको अलग-अलग वेरिएंट सिर्फ इस वजह से लिखने पड़ रहे हैं कि आप अलग-अलग डेटा टाइप यूज़ करोगे, तो ऐसा मत करो, एक टेम्पलेट डिक्लेयर करो, कम लाइन ऑफ कोड में आपका काम हो जाएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो यहाँ पर जो हमारा कॉन्सेप्ट था टेम्पलेट का, वो कॉन्सेप्ट एकदम सेम हम अप्लाई कर सकते हैं अपने फंक्शंस में भी। तो क्लास टेम्पलेट्स की हमने बात करी, Function Template भी इसी तरह से बन जाएंगे। अगर मैं एक और एग्जांपल लेना चाहूँ आपका Function Template का, तो वो होगा दो वेरिएबल को स्वैप करना। तो आप किस तरह के वेरिएबल्स को स्वैप कर रहे हो वो उस पर डिपेंड करेगा। तो मैं यहाँ पर इसका एग्जाम्पल लिख देता हूँ। तो मैं लिखूँगा टेम्पलेट और उसके बाद लिखूँगा क्लास टी इस तरह से, और मैं यहाँ पर लिखूँगा वॉइड स्वैप। टी का एक रेफरेंस मिलेगा एम परसेंट ए और उसके बाद दूसरा टी का एक रेफरेंस मिलेगा एम परसेंट बी, ठीक है, टी एम परसेंट बी। और यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा एक टेम्प बनाऊंगा टी टाइप का, वो टी कुछ भी हो सकता है, इंट हो सकता है, फ्लोट हो सकता है, कैर हो सकता है, that depends. यहाँ पर मैं ए कर दूंगा, A is equal to B कर दूंगा, B is equal to temp कर दूंगा और ये स्वैप हो जाएगा मेरा, ये स्वैप जो है मेरा हो जाएगा क्योंकि ये रेफरेंसेस है। आप चाहो तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
मैं यहाँ पर int x is equal to five y is equal to seven ऐसे लिख देता हूँ। और अब मैं क्या लिखूँगा, मैं स्वैप और यहाँ पर लिखूँगा x कॉमा वाई, और अब मैं सी आउट कर दूँगा x और y को, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, उप्स, मैंने यहाँ पर गलत जगह कर दिया ये काम, मैंने फंक्शन के अंदर कर दिया एक्चुअली। कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर मेन में करना चाहता हूँ, कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं। तो स्वैप मैंने यूज़ किया और ये कह रहा है क्या, कह रहा है this will not swap A and B. तो यहाँ पर एक्चुअली क्या हुआ ना कि जो स्वैप होता है वो ऑलरेडी मौजूद होता है स्टैंडर्ड नेम स्पेस में, इसलिए मुझे स्वैप को S W A double P करना पड़ा। और मैं यहाँ पर स्वैप को एक्स वाई करके करूँगा तो मेरा जो एक्स है वो सेवन हो जाएगा, वाई जो है वो मेरा यहाँ पर ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। बैक स्लैश एन करता हूँ ताकि एक न्यू लाइन आ जाए। अब इसको रन करता हूँ और आप लोग देखो यहाँ पर सेवन और फाइव प्रिंट हो गया, इसका मतलब ये दोनों वैल्यू स्वैप हो गई। तो मैंने बड़े आराम से इसको स्वैप कर दिया और आराम से मैं इसको स्वैप करने के बाद अपनी Function Template को यूज़ कर पाया। तो इस तरह से आप लोग Function Templates भी बना सकते हो और Function Template से बहुत सारे ओवरलोडेड फंक्शन बनाने की बजाय आप एक Function Template बना सकते हो, वो एक बेटर ऑप्शन होगा कई केसेस में, ठीक है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप लोग समझ गए होंगे कि कब आप लोगों को Function Templates का यूज़ करना है और आप लोग Function Template में मल्टीपल पैरामीटर्स भी लगा सकते हैं। मैं अब ज़्यादा इसको घसीटना नहीं चाहता इस कॉन्सेप्ट को, मुझे हिसाब से आपको समझ में आ गया ये, और इतना ही ये कॉन्सेप्ट, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं। तो आई होप कि आप लोग को ये समझ में आ गया। हमने मल्टीपल पैरामीटर्स या more than one generic type जब होते हैं हमारे Function Template के अंदर, हमने उसको देख लिया, ठीक है। सो आई होप ये चीज़ आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी और आप लोगों ने ये C प्लस प्लस की playlist है वो एक्सेस कर ली होगी। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं करी है C प्लस प्लस की playlist एक्सेस तो उसको ज़रूर एक्सेस करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.